हेलो फ्रेंड्स, मैं Dk Sonwal और आप देख रहे हो Janhvi Nursing Point Jaipur. और फ्रेंड्स, आज हम एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में हैं जो कि NORCET 2020 से है। ये लेटेस्ट अपडेट्स जिसका आपको बहुत बोल सकते हैं बेसब्री से इंतज़ार था, आज उसी के बारे में आपको लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में बताने जा रहा हूं। सो फ्रेंड्स, आप जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स तक, लाइक करके, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको ऑल पर प्रेस कर लें ताकि आपसे कोई भी लेटेस्ट अपडेट्स है वो मिस ना हो। और गाइस, आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, यूज़र नेम है Dk Sonwal 23। Okay guys, link आपको सारे इंपॉर्टेंट जो लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जैसे इंस्टाग्राम का लिंक है, फेसबुक का लिंक है, वो सारे के सारे Telegram group का लिंक है, वो सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अदर चैनल पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो, लाइक मेडिकल ब्लॉग्स एंड कोई भी अदर नॉलेज के लिए मेरा दूसरा चैनल है Dk Sonwal 23। ओके, सेम ही आपका जो इंस्टाग्राम का यूज़र नेम वो भी सेम ही है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम गवाते हुए मैं वीडियो यहाँ स्टार्ट कर लेता हूँ। ये लेटेस्ट अपडेट्स है वो मैं आपको बता चुका हूँ, All India Institute of Medical Science New Delhi से है, मींस aiims delhi से लेटेस्ट अपडेट्स है regarding to NORCET 2020 seat allocation. Okay guys, आपका 2020 NORCET जो एग्जाम हुआ था, nursing officer recruitment common eligibility test 2020, उसका अभी तक सीट एलोकेशन नहीं हुआ था गाइस। तो यहाँ पर announcement of online seat allocation AIIMS. Okay, result notification number आप यहाँ देख सकते हो thirteen forward slash two thousand twenty one dated eighteen eighteenth January two thousand twenty one. Okay, आज का ये लेटेस्ट अपडेट्स है गाइस। सो दूसरा आप यहाँ देख सकते हो डेट इसके बारे में। सो चलिए हम देख लेते हैं फुल डिटेल में यहाँ पर कितने कैंडिडेट्स का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और इस वीडियो में नहीं बताऊंगा तो अगले वीडियो नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा, बिकॉज ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इतना। The online allocation of Institute of Nursing Recruitment Officer Recruitment Common Eligibility Test NORCET 2020 of AIIMS New Delhi, AIIMS Bathinda, सभी की जो कॉमन वैकेंसी थी उन सभी एम्स का यहाँ पर नाम दिया गया है। AIIMS Bilaspur is based on allocation application for allocation of institute on the basis of NORCET rank exercise by provisionally eligible candidates from सात ग्यारह दो हज़ार बीस टू बीस ग्यारह दो हज़ार बीस five P M and extended till पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बीस five P M and further open from तीन दिसंबर दो हज़ार बीस टू फाइव दिसंबर दो हज़ार बीस five P M. Okay guys, तो यहाँ पर जो आपकी NORCET की रैंक है उसके आधार पर आपको सीट का एलोकेशन किया जाएगा, इंस्टीट्यूट है वो एलोकेट किया जाएगा आपको एम्स। तो आपको जो एम्स एलोकेट किया जाएगा उसी पर उसी को आपको एक्सेप्ट करना है, और एक्सेप्ट नहीं करते हो आप तो आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का जो श्योरिटी डिपॉजिट है आपका वो आपको पे करना पड़ेगा। उसके बाद में आप चॉइस फिलिंग फिर से कर सकते हो। वैसे आपसे चॉइस फिलिंग करवा ली थी इसमें। According accordingly the provisional allocation of institute AIIMS has been done on the basis of NORCET rank and application of institute allocation exercise by candidate. The general rules for online institute allocation is described at the end of the document. तो यहाँ पर इससे जो जनरल टर्म्स एंड कंडीशंस है, जो इसके गाइडलाइंस हैं या इंस्ट्रक्शंस हैं, जनरल रूल्स हैं, वो लास्ट के डॉक्यूमेंट्स में मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो the roll number wise list of allocated institute AIIMS is as follows. तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज आपको ऑल इंडिया रैंक के हिसाब से आप देख सकते हो ये रोल नंबर है। यहाँ पर ऑन मेरिट का सेक्शन है, यहाँ कैटेगरी वाइज है, यहाँ पीडब्ल्यूडी के लिए अलग से है, ओवरऑल इंडिया रैंक है ये। ओके, ओवरऑल रैंक है आपकी all India rank, allocated AIIMS आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये किसी कैंडिडेट्स का यहाँ रोल नंबर है, उसके हिसाब से किस कैटेगरी का कैंडिडेट्स है वो, उसकी ऑल इंडिया रैंक क्या है, एम्स कल्याणी उसको जैसे मिला है। तो इस प्रकार आपको आपका मैच कर लेना है गाइज। ओके, मैं टोटल काउंटिंग वगैरह करके आपको दूसरा वीडियो बना दूंगा, नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा टोटल कितने सिलेक्शन हुए हैं, आ, कितने रैंक तक के कैंडिडेट्स यहाँ पर अभी एलोकेट किया है सीट एम्स ने। सो हम सीधा चलते हैं लास्ट में इसके जनरल जो इंस्ट्रक्शन है, जनरल रूल्स हैं, कैसे आपको आ, सीट एक्सेप्ट करनी है वो सारा मैं आपको यहाँ बताऊंगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले गाइस, और लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें ताकि आपसे कोई भी लेटेस्ट अपडेट्स है वो मिस ना हो। सो चलिए गाइस यहाँ पर देख लेते हैं, नोट यहाँ पर दिया हुआ है, no interview shall be held accordance with the D O P T office memorandum number dated उनतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह। ओके गाइस, तो यहाँ पर कोई इंटरव्यू वगैरह नहीं है, सीधा आपका ज्वाइनिंग दिया जाएगा। इसके बाद this is Oh sorry, this result is provisional and subject to verification and fulfilment of eligibility condition as laid down in the advertisement published by AIIMS New Delhi by recruitment notice number आप देख सकते हो, and subsequent notice corrigendum addendum if any as published on website and communication sent by email और एसएमएस। आपको आपके जो रजिस्टर्ड ईमेल और मोबाइल नंबर थे उसके थ्रू आपको सेंड कर दिए गया है। इसके रिगार्डिंग जो इन्फॉर्मेशन थी वो वैसे, लेकिन कुछ कैंडिडेट्स के मोबाइल नंबर चेंज हो जाते हैं, किसी का ईमेल आईडी चेंज हो जाता है किसी कारणवश, तो यहाँ पर आप पूरा डिटेल देख सकते हो। The institute allocation has been done in order merit on the basis of NORCET rank according to online application for allocation of institute. आपको NORCET की रैंक के अकॉर्डिंग आपको सीट अलॉट कर दी है, इंस्टीट्यूट अलॉट कर दिया है। The eligibility of PWD candidate is subject to the examination and decision of the appropriate medical board technology technical committee as may be constituted by the competent authorities as at respective institute. Okay, PWD category के हिसाब से आप जो उनके लिए uh, उसके अकॉर्डिंग जो इंस्टीट्यूट रेस्पेक्टिव था उनको अलॉट कर दिया है। And the appointment of the provisionally selected candidate will be strictly subject to verification of all original certificate of the candidate. All original certificate and eligibility criteria will be thoroughly verified by the respective institute at the time of reporting or joining. If any false wrong information is found at any stage, the candidature of candidate will be treated as withdraw cancelled. Okay, यहाँ पर बताया गया है कि आपका जब ज्वाइनिंग होगा या फिर आप रिपोर्टिंग करोगे एम्स इंस्टीट्यूट पे, आपकी जहाँ सीट अलॉट हुई है वहाँ पर, तो आपको वहाँ पर सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरीफाइड कराने होंगे। यदि किसी प्रकार का फॉल्स या रॉन्ग इन्फॉर्मेशन पाई जाती है तो आपको आ, आपका जो कैंडिडेचर है उसको कैंसिल कर दिया जाएगा, आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है, please note that inclusion in the list can not be claimed as right to employment to the post of nursing officer for AIIMS. The MO Ministry of Health and Family Welfare Department, Government of India, New Delhi, participating AIIMS and competent authority reserves the right to use or not to use above list. Okay, यहाँ पर सारे राइट्स उनके पास रिजर्व्ड है। All India oh sorry all the provisionally selected candidate are required to log in in portal through my page and exercise the option as described.
Describe below and upload the colour scan copy required original certificate from. आप यहाँ देख सकते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये। Describe below and upload colour scan copy required original certificates from 21 January 2020 to 27 January 2020 up to 5 PM। आपको क्या करना, और जो आप जो पेज है आपका ऑफिशियल वेबसाइट पे माई पेज पे आपको जाना है और वहाँ पर क्या करना है, आपको जो सीट एलोकेट की गई है उसका उसके लिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं अभी वेरिफिकेशन के लिए। तो आप वो 21 जनवरी 2021 से 27 जनवरी 2021 5 PM तक कर कर सकते हो। Candidate candidates who have been allocated institute are mandatory required to select the option accept at the offered seat within the date specified. Okay, और following option will be available as per allocation of institute. तो आपको क्या करना है, जो आपको सीट अलॉट की है वहाँ पर एक्सेप्ट आ रहा है उसको एक्सेप्ट कीजिए, आपको जो सीट ऑफर की गई है और स्पेसिफाइड डेट के अंदर ही अंदर, जैसे मैंने बताया था 21 से 27 जनवरी के बीच में। ओके, कोई आपको कुछ ऑप्शन ऐसे देखने को मिलेंगे वहाँ पर। ऑप्शन फर्स्ट आपको देखने को मिलेगा accept and wish to report and join at the at this institute and do not want to participate in subsequent round of institute allocation. Okay, this is the final choice of institute by candidate. Okay, यहाँ पर बताया गया है कि पहले ऑप्शन में आपको मिलेगा कि मुझे एक्सेप्ट है, मैं ज्वाइन करना चाहता हूँ, जो मुझे ऑफ़र की गई है सीट, ये आपको इंस्टीट्यूट दिया गया है वो आपका फाइनल ही चॉइस माना जाएगा। ओके, दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर accept and want to participate in subsequent round, मतलब फर्दर फर्दर राउंड के लिए आप मतलब जो चॉइस इंस्टीट्यूट एलोकेशन के लिए करना चाहते हो, चॉइस भरना चाहते हो, तो सेकंड ऑप्शन ये मिलेगा आपको। Okay, institute allocation to upgrade to another institute. ठीक है, तो आपको अन्य कोई दूसरा एम्स मिल सकता है, उसके लिए दूसरा ऑप्शन चूज आपको करना है। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, such candidate shall also complete other process as required but will not be able to join allocated institute. Okay, then important notes यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर नोट करके दिया हुआ है। If candidate is offered post any of the institute and does not select any of the above mentioned option within the time specified above, then it will be considered as refusal by the candidate to accept any of the offered institute and his or her <coughs> Sorry guys, candidature for this and all subsequent round will be cancelled. यहाँ पर बताया गया है कि आप जो स्पेसिफाइड डेट है 21 जनवरी से लेकर 27 जनवरी तक, यदि उस डेट के अंदर आप अपना जो सीट एलोकेट की है उसको एक्सेप्ट नहीं करते हो तो ऑटोमेटिकली आपका रिफ्यूजल का कंसिडर किया जाएगा और आपका जो कैंडिडेट है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। ऑप्शन टू देख लेते हैं यहाँ पर। ऑप्शन टू वाला shall not be available to those who have been allocated institute which was their first preference and have to mandatory mandatorily choose option one and complete further process as applicable. यदि आपने ऑप्शन फर्स्ट चूज कर लिया है तो आप सेकंड के लिए मतलब एलोकेट इंस्टीट्यूट को चेंज नहीं करवा सकते, आप सब्सिक्वेंट राउंड के लिए सिलेक्ट नहीं हो सकते हैं। कुछ इस प्रकार के ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। पांच candidate candidate choosing option two are required to deposit security deposit. मैंने आपको बताया था यदि आप दूसरा ऑप्शन चूज करते हो सब्सिक्वेंट राउंड के लिए आप चूज करते हो ऑप्शन टू, तो आपको fifty twenty five twenty five thousand का जो श्योरिटी डिपॉजिट है वो आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा। Okay, and all candidate must exercise option carefully as no change is allowed after closing date. आपको जो भी ऑप्शन चूज करने हैं फर्स्ट या सेकंड, आपको केयरफुली आपको चूज करना है। आ, जो लास्ट डेट है इसकी क्लोजिंग डेट है उसके बाद में किसी प्रकार का चेंज नहीं होगा। Above option must be exercise actively and carefully within given dates, otherwise offer will lapse and all offered seat will be uh, for forfeited and deemed to equivalent equivalent to refusal to accept and withdraw of candidates from post of at any of of the AIIMS. तो आपको केयरफुली फिल करना, चूज करना है ऑप्शन एंड केयरफुली सारा जो प्रोसेस है आपका सब्सिक्वेंट राउंड के लिए उसको फिल करना है। आपको सेकंड चॉइस एक्सेप्ट करोगे आपको तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे करना पड़ेगा जो कि रिफंडेबल होगा आपका आफ्टर ज्वाइनिंग। तो सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है यहाँ पर, उसके बाद ही आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। If any candidate who has been allocated a seat and does not respond any of the above manner, he his or her seat allocation uh, shall stand cancelled and he or she shall be ineligible further round of online seat allocation if any. Okay, यदि आप जो ऊपर बताया गया है सारे मैनर्स के हिसाब से आप उसके अकॉर्डिंग अपनी सीट को एक्सेप्ट नहीं करते हो तो आपकी सीट सीट एलोकेशन है वो कैंसिल माना जाएगा। ओके गाइस, और आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो मतलब छीन ली जाएगी, आपको इनएलिजिबल इनएलिजिबल कर दिया जाएगा। ओके गाइस, नेक्स्ट यहाँ पर एट पॉइंट की बात करें तो uploaded documents will be preliminary scrutinized by respective institute as per the eligibility criteria. The outcome of such verification will be uh, Notified through portal only. Any further requirement, submit clarification, additional documents etcetera have to be completed in time bound manner and failure to respond accordingly to specified time period may lead cancellation candidate. Okay, आपको सारा का सारा इसके जो रिगार्डिंग आपको सीट एलोकेशन के बारे में जो 21 से 27 तक जो भी आपसे फिलअप करवाया जा रहा है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई के लिए करवाया जा रहा है, वो केयरफुली करना है गाइस। ओके, अदरवाइज आपका जो कैंडिडेट है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो यहाँ देख सकते हो। Uploading of certificate will be allowed only after exercising of option to accept as above said. आप जो फर्स्ट वाला ऑप्शन था एक्सेप्ट, उसी को आप एक्सेप्ट कर लोगे, उसके बाद ही आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर पाओगे। ओके, आपका डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा वो आप देख सकते हो। डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, आपको टेंथ का मार्कशीट लगाना है, सारे एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के original, provisional, degree, diploma certificate सारे लगाने हैं, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको लगाना है। यदि आप जी एन एम हो तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाना है, यदि आप वर्क कर रहे हो कहीं तो एन ओ सी लगानी है, वैलिड कैटेगरी का सर्टिफिकेट लगाना है, S C S T O B C E W S P W D certificate भी लगाना है, registration slip of online registration भी लगाना है, admit card having candidate signature भी आपको लगाना है, अपलोड करना है। Okay, copy of original ID card and latest photograph, scan signature and scan left thumb impression and standard declaration form A, copy of address proof issued by any government authority like electricity bill, ration card और voter ID card. Okay, valid category certificate आपको लगाना है। ओके गाइस, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड कर देने हैं। और फाइनल जो लास्ट के दो पॉइंट है वो मैं आपको बताता हूँ। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, पंद्रह बीस मिनट का वीडियो हो चुका है। द रिजल्ट नोटिफिकेशन नंबर, ये नॉर्मल पॉइंट है, कोई खास नहीं है। सेकंड हम देख लेते हैं। Any additional communication shall be made only through registered email ID और mobile number by email and SMS. All the provisionally selected candidate are advised to regularly check email, SMS and visit the official website www.aiims.exam.org for further latest updates. Okay guys, तो आपसे जो भी फर्दर कम्युनिकेशन किया जाएगा वो आपके ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर से किया जाएगा, या फिर आप ऑफिशियल वेबसाइट को रेगुलरली विजिट करते रहेगा। सो आई होप गाइज आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी। फ्रेंड्स, मैंने ऐसा कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर नहीं छोड़ा है, चाहे वीडियो लंबा हो गया था, लेकिन सारे पॉइंट्स आपके क्लियर कर दिए हैं। सो आई होप आपको सारी जानकारी समझ में आई होगी। Thanks for watching this video guys. फिर मिलेंगे किसी ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स में। आज की वीडियो में बस इतना ही, बहुत लंबा वीडियो हो गया गाइज। Again thank you.